हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल skillknowledge में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं computer में जो कुछ भी बताता हूं तो उसकी शॉर्टकट की ज़रूर बताता हूं, चाहे वो ms word हो, एक्सेल हो या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का कोई भी पार्ट हो। तो दोस्तों, आज के Is Video me मैं आपके लिए ढेर सारी शॉर्टकट की लेकर आया हूं। वीडियो बहुत यूज़फुल और काम की है, इसलिए Is Video को पूरा देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skillknowledge. वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों, ms word पर ये जो फॉन्ट का पूरा पोर्शन होता है, तो आज मैं केवल ऊपर इतने पोर्शन की दो दो तीन तीन शॉर्टकट की बताऊंगा, यानी कि बगैर माउस के इतना काम करना बताऊंगा। इन सब के एडवांस और बेसिक दोनों शॉर्टकट की बताऊंगा। अगर आपके पास माउस नहीं है या माउस ख़राब है तो इन सब का यूज़ कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले फॉन्ट पर आते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल हम पहले अपना नाम गुफरान टाइपिस्ट टाइप कर लेते हैं। अब इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब अगर आपको इसका फॉन्ट चेंज करना है तो यहाँ पर दो शॉर्टकट हैं, जिसमें shortcut number one alt plus H plus F plus F. दोस्तों, यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखना है, आल्ट को दबा के छोड़ देना है और जस्ट एच और दो बार एफ को प्रेस कर देना है, यानी कि आल्ट एच एफ एफ को प्रेस करने पर देखिए हमारा कर्सर ऑटोमेटिक अपने आप फॉन्ट पर पहुंच चुका है। अब यहाँ पर आपको जो फॉन्ट लगाना है उस फॉन्ट का नाम अगर आपको याद है तो टाइप करके इंटर को प्रेस करना होगा। अगर फॉन्ट का नेम नहीं याद है तो डाउन एरो को प्रेस करते रहिए, तो यहाँ पर आपको सारे फॉन्ट दिखेंगे। अब जो भी फॉन्ट आपको लगाना हो तो उस पर आ जाइए, उसके बाद सिंपली इंटर को प्रेस कर दीजिए, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब अगर आपको इस फॉन्ट का साइज़ छोटा बड़ा करना है तो इसको सिलेक्ट रहने देना है और shortcut command alt plus H plus F S, यानी कि आल्ट को दबा के छोड़ देना है और जस्ट एच और एफ एस मतलब आल्ट एच एफ एस को प्रेस करना है, तो यहाँ पर आपका कर्सर आ जाएगा।
इसके बाद दोस्तों डाउन या अप एरो का यूज़ करते हुए जो भी साइज़ देना है उस पर जाइए और इंटर को प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। तो दोस्तों अब यहाँ तक शॉर्टकट नंबर वन पूरा हो चुका है। अब चलते हैं आगे शॉर्टकट नंबर टू पर। तो दूसरी हमारी शॉर्टकट की बहुत यूज़फुल है। देखिए, किसी भी डेटा का फॉन्ट चेंज करने के लिए पहले आपको अपने टाइप मैटर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद कंट्रोल प्लस डी यानी कि कंट्रोल डी प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर अब फॉन्ट का पूरा विंडो ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब यहाँ पर आपको वही प्रोसेस करना है जो फॉन्ट लगाना है। अगर उसका नाम याद है तो यहाँ पर टाइप करके इंटर को प्रेस करना होगा, नहीं तो डाउन एरो का यूज़ करते हुए आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी फॉन्ट पर आ जाइए। इसके बाद इंटर को प्रेस करिए। इतना करने के बाद यहाँ पर आप टैब की का यूज़ करके फॉन्ट स्टाइल पर भी आ सकते हैं और एरो की का यूज़ करके किसी भी स्टाइल को लगा सकते हैं। इसके बाद टैब की का यूज़ करके आप ये साइज़ पर भी आ सकते हैं और डाउन एरो का यूज़ करके किसी भी साइज़ को लगा सकते हैं और सिंपली इंटर को प्रेस करके आप ये सब काम बगैर माउस के कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हमारा शॉर्टकट नंबर टू पूरा हो चुका है। इसके बाद चलते हैं शॉर्टकट नंबर थ्री पर। तो देखिए ms word पर अपने टाइप मैटर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद तीसरी हमारी शॉर्टकट की है control plus shift plus F. यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखना है, कंट्रोल और शिफ्ट को दबाए रहना है और जस्ट एफ को प्रेस कर देना है। जब कंट्रोल शिफ्ट एफ को प्रेस किया जाएगा तो देखिए फॉन्ट का विंडो ओपन हो जाएगा। अब इसका यूज़ सेम उसी तरह करना है जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ए लिखे हुए हैं, इनका मतलब और इसकी शॉर्टकट की क्या। देखिए पहले आपको अपने ms word के मैटर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जब आप ये बड़े वाले ए पर बार-बार क्लिक करेंगे तो आपका जो मैटर सेलेक्ट होगा उसका साइज़ बड़ा होता चला जाएगा और जब ये छोटे वाले ए पर बार-बार क्लिक किया जाएगा तो ms word पर सिलेक्ट मैटर छोटा होता चला जाएगा। अब इसकी शॉर्टकट की वो भी सीख लीजिए। तो दोस्तों कई शॉर्टकट की हैं, जिसमें शॉर्टकट की नंबर वन, देखिए मैटर को सिलेक्ट करने के बाद control plus close box bracket यानी कि कंट्रोल के साथ क्लोज वाला बॉक्स ब्रैकेट वाली की को जब दबाएंगे तो सेलेक्ट मैटर का साइज़ ग्रो यानी कि बड़ा होता चला जाएगा। ओके, अब इसका opposite control plus open box bracket यानी कि कंट्रोल के साथ ओपन बड़ा वाला ब्रैकेट का यूज़ करने पर आपका साइज़ छोटा होता चला जाएगा। यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। अब इसकी दूसरी शॉर्टकट कमांड वो भी सीख लीजिए, वो है alt plus H plus F G. यहाँ पर आपको आल्ट दबा के छोड़ देना है। ओके, तो मैटर को सिलेक्ट करने के बाद आल्ट एच एफ जी को अगर एक बार दबाएंगे तो फॉन्ट साइज एक बार बड़ा होगा। अब इसका opposite alt plus H plus F K यानी कि आल्ट एच एफ के को प्रेस करने पर फॉन्ट साइज छोटा होगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ये जो ऑप्शन है इसको क्लियर फॉर्मेटिंग बोलते हैं। तो इसका यूज़ कैसे करें और इसकी शॉर्टकट की क्या है, देखिए मान लीजिए फॉर एग्जांपल हम अपना नाम गुफरान यहाँ पर टाइप कर लेते हैं और इस नेम को हम बोल्ड कर लेते हैं और इसे डबल अंडरलाइन भी कर देते हैं। थोड़ा सा और देखिए, जैसे हम इसको कोई भी कलर दे देते हैं तो ये हो गई हमारी फॉर्मेटिंग। ओके, अब आपको अपने इस मैटर को सिलेक्ट करना है। उसके बाद alt plus H plus E यानी कि आल्ट को दबा के छोड़ो और जस्ट एच और ई को प्रेस कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने जितने भी फॉर्मेटिंग किया था वो सब क्लियर हो गई। दोस्तों अब आप क्लियर फॉर्मेटिंग का यूज़ करना और उसकी शॉर्टकट की समझ गए होंगे। इसके बाद मैं आपको ये bold, italic, underline, strike through और ये स्क्वायर सिस्टम यानी कि ये नीचे का पूरा पोर्शन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में तीन तीन शॉर्टकट के साथ बताएंगे। और हाँ, एक बात बताइए, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बता देना। आने वाली वीडियो काफ़ी यूज़फुल होगी, इसलिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक पहुंच जाएं।